एक्सेसाइस का दे बॉब ऑप दे पैंडुलम इस रिलीज फ्रॉम दे रिलीजनल पोजिशन सोज इन फीगर यहां पे कुछ फीगर इस तरह से दिया है यह 1.5 से रिलीज हो रहा है यहां से यह सीधा यहां के ठीक है यह वह ए और यह भी विच इस गिवन फीगर यह 1.5 मीट if the length of the pendulum is 1.5 मीटर what is the speed with which the bob arise at the lowermost part point B given the dissipates 5% of its initial against the air resistance means यहां से यहां से सीधा निचा आ रहा है तो यहां वह 5% एर की होजा से लाउस कर रहा है तो बचेगा कितना 95% अब यह देखे अब यह अपर से आ रहा है particular height से आ रहा है तो यहां पे क्या लगेगा यहां पे हमें लगेगा potential energy और collide करेगा तब वो हो जाएगा motion में तो वहां पे लगेगा kinetic energy so from that we can say that kinetic energy is equal to potential energy but the thing is that kinetic energy is one half mv square अब यहां पे देखे potential energy particular height से आ रहा है और उसमें 5% loss हो रहा है तो बचेगा कितना 95% of mgh अब क्या बोला है simple velocity define करने को बोला है तो यहां पे जो चीज़ cancel out होते है उसे cancel out कीज़े यह m will be cancel out ठीक है तो यहां पे हम लोग यह v square is equal to 95 percentage divided by 100 हो जाएगा g का value 9.8 height will be 1.5 और यह 2 भी धर multiply हो जाएगा तो यह हो गया 2 तो इसका calculation करे तो 95 into 2 करे यह देखे यह यहाद रखेगा 95 into 2 95 into 2 which is 190 तीक है यह गया 190 into 9.8 into 1.5 दिवाइड बाइ 100 यह दिवाइड बाइ 100 यह 10 वोड़ बी cancel out चला अब आगे करते है थोड़ा calculation कीजिए so v square is equal to 90 into 9.8 and 1.5 ठीक है तो उसका हो जाएगा 19 into 1.5 तो इट वोड़ बी यह 279.3 प्राइ किजिएका इतना ही आना चाहिए इतना आ रहा है मेरा मैंने किया हुआ है मैंने अभी pause करके तो मेरा इतना आ है नहीं पता जाले very simple आपको करना कुछ नहीं है यहां note करके दिखा देता हूं note करके that 9.8 ठीक है into 1.5 तो करना कुछ नहीं है 98 into 15 का कर दीजिए और यह 10 1 decimal यहां से remove किया 1 decimal यहां का remove किया ठीक है उसके बाद decimal आप लोग adjust कर सकते 90 into 15 का कर दीजिए और यह multiply 19 का उसके बाद कर दीजिए और यह दीखिए यहां पर already 10 है तो जितना भी answer आए उसे वापिस thousand से divide कर दीजिए तो यह simple वाला calculation आप कर सकते हैं अब यहां पर यह देखिए वी स्क्वेर सो यहां पर हमें तो सिर्फ वी चाहिए तो अंडर रूट आफ यह 10 डिवीजन में है तो से क्या लिखेंगे 97.93 तो वील आंसर अब इसका आंसर मुझे पता है मैंने किया हुआ है अब मैं डिरेक राइट कर लिख रहा हूं झाल को से क्यों विल्ख को さकत रविए जुआ हैं पर सक्वेर से क्यों कर दोरूर कैनल